Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम General Awareness के इंपॉर्टेंट टॉप 20 एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह General Awareness की सीरीज़ का Part-186 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन आर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, all our dreams can come true if we have the courage to pursue them. दोस्तों इसका मतलब ये है कि हमारे सभी सपने सच हो सकते हैं अगर हम उन्हें आगे बढ़ाने की हिम्मत रखते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सीईआर किसे संदर्भित करता है? दोस्तों फुल फॉर्म बतानी है तो वह है सर्टिफाइड एमिशन रिडक्शन। दोस्तों सर्टिफाइड एमिशन रिडक्शन यानी सीईआर उत्सर्जन यूनिट का एक प्रकार है, यानी कार्बन क्रेडिट्स का। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईसीटी किसका संक्षिप्त नाम है? तो दोस्तों वह फुल फॉर्म है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईपीसी का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह फुल फॉर्म है भारतीय पैनल कोड। दोस्तों आईपीसी यानी इंडियन पैनल कोड, ये जो है भारत का मुख्य क्रिमिनल कोड है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीसीबी का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह फुल फॉर्म होती है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। दोस्तों इलेक्ट्रॉनिकी के संदर्भ में मुद्रित परिपथ बोर्ड यानी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड एक विद्युत अवयव है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूएफओ का विस्तार क्या है? तो दोस्तों वह है अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट। दोस्तों यूएफओ जो है आकाश में उड़ती किसी अज्ञात वस्तु को क्या कहा जाता है? अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सीईसी का अर्थ क्या है? तो दोस्तों इसका मतलब है चीफ इलेक्शन कमिश्नर। दोस्तों सीईसी यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर भारत के निर्वाचन आयोग का प्रमुख होता है। दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है सीईसी की, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि वर्तमान के निर्वाचन आयोग का जो प्रमुख है उनका नाम क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है UNFCCC का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों फुल फॉर्म है United Nation Framework Convention on Climate Change. दोस्तों UNFCCC United Nations Framework Convention on Climate Change, दोस्तों ये जो है एक अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण संधि है जो जून 1992 में पृथ्वी सम्मेलन यानी अर्थ समिट रियो डी जेनेरियो में पराक्रमित हुई। ठीक है, इसके बाद दोस्तों जो मार्च है, मार्च 1994 से जो है ये प्रभावी हुई थी, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय खेल में HIL का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह है हॉकी इंडिया लीग। दोस्तों HIL जो है भारत की हॉकी लीग है जिसका पूरा नाम है हॉकी इंडिया लीग, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीटी स्कैन में सीटी का अर्थ क्या है? तो दोस्तों वह होता है कंप्यूटर टोमोग्राफी। दोस्तों सीटी स्कैन में सीटी का अर्थ कंप्यूटर टोमोग्राफी से है। दोस्तों ये जो है एक प्रकार की चिकित्सीय चित्रांकन यानी मेडल सॉरी मेडिकल इमेजिंग तकनीक है जो टोमोग्राफी पर आधारित है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, MRI किसका संक्षिप्त रूप है? तो दोस्तों वह है मैग्नेटिक रेसोनेंस इमेजिंग का। दोस्तों MRI यानी मैग्नेटिक रेसोनेंस इमेजिंग विकिरण चिकित्सा विज्ञान यानी रेडियोलॉजी में चिकित्सीय चित्रण प्रणाली यानी मेडिकल इमेजिंग टेक्निक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ICR का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह है इंटेलिजेंट कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। दोस्तों ICR का जो पूरा नाम है इंटेलिजेंट कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, PNR का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह है यात्रियों के नाम का रिकॉर्ड। दोस्तों PNR यानी पैसेंजर नेम रिकॉर्ड। दोस्तों आरक्षित रेलवे टिकट पर दर्ज PNR code का अर्थ जो है यात्रियों के नाम का रिकॉर्ड होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, PDA का विस्तार क्या है? तो दोस्तों फुल फॉर्म है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। दोस्तों PDA यानी पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट ये जो है एक मोबाइल युक्ति यानी डिवाइस है जो पर्सनल इंफॉर्मेशन मैनेजर की तरह कार्य करता है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रदूषण में सूचकांक SPM का पूर्ण रूप क्या है? तो दोस्तों वह है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर।
दोस्तों वायु प्रदूषण में सूचकांक यानी एसपीएम उसका पूर्ण रूप होता है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जीपीएस का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। दोस्तों जीपीएस जिसका पूरा नाम है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, दोस्तों ये जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के रक्षा विभाग द्वारा विकसित एक वैश्विक नौवहन उपग्रह प्रणाली है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आरटीजीएस का अर्थ क्या है? तो दोस्तों फुल फॉर्म होती है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। दोस्तों real time gross settlement RTGS कोष यानी फंड जो है हस्तांतरण की विशेष प्रणाली है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूएनएचसीआर किसका संक्षिप्त रूप है? तो दोस्तों वह जो है United Nations High Commissioner for Refugees का फुल फॉर्म है। दोस्तों UNHCR means United Nations High Commissioner for Refugees, जिसे यूएन रिफ्यूजी एजेंसी भी कहा जाता है। दोस्तों इसका जो मुख्यालय है जिनेवा यानी स्विट्ज़रलैंड में है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आरएडब्ल्यू का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। दोस्तों आरएडब्ल्यू ये जो है दोस्तों research and analysis wing Bharat की अंतर्राष्ट्रीय गुप्तचर संस्था है और इसका जो गठन है दोस्तों 1968 में किया गया था, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह होता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो पूरा नाम है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है। इसका मुख्यालय दोस्तों ग्लैंड यानी स्विट्जरलैंड में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आईपीसीसी का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह है intergovernmental panel on climate change.
दोस्तों intergovernmental panel on climate change यानी आईपीसीसी संयुक्त राष्ट्र दोस्तों यानी यूएन की एक वैज्ञानिक और अंतर सरकारी संस्था है, याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे General Awareness के important top twenty MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।